नमस्कार। स्वामी विवेकानंद जी ने दो तरीके से पैसा कमाने के लिए कहा है। स्वामी विवेकानंद युवाओं के यूथ आइकन हैं और उन्होंने ऐसी ऐसी motivational बातें कही है युवाओं के लिए। आज भी वो युवाओं के लिए एक प्रेरणा के स्रोत माने जाते हैं। उनकी कही गई बातें आज भी युवाओं को मोटिवेट करती है। वो कहते हैं कि इस संसार में दो तरीके से पैसा कमाना चाहिए और दो तरीके से आप पैसा कमा सकते हो। पहला, इस तरीके से पैसा कमाना जिससे संसार चलता है। संसार कैसे चलता है? संसार जैसे आप नौकरी कर रहे हो, आप पैसे कमा रहे हो, आपका घर खर्च चल रहा है, आपके परिवार के कुछ काम निकल रहे हैं, आपके आर्थिक ज़रूरतें पूरी हो रही है, ऐसे। सेकंड, आत्मसम्मान और चरित्र के साथ में पैसा कमाना। पैसा तो कैसे ही कमाया जा सकता है, लेकिन पैसे के साथ में भी आत्मसम्मान और ईमानदारी होनी जरूरी है। अगर आपने लाखों रुपए कमा लिए और अगर उस पैसे में ईमानदारी नहीं है, उस पैसे में आपका चरित्र नहीं है, तो स्वामी विवेकानंद कहते कहते हैं कि वो पैसा आपके लिए कुछ काम का नहीं है। पैसा कमाना है तो ईमानदारी के साथ में कमाइए, चरित्र के साथ में कमाइए, आत्मसम्मान के साथ कमाइए, कभी भी झूठ फरेब के साथ में पैसा नहीं कमाना। उन्होंने एक छोटी सी कहानी बताई थी, वो आज मैं आपको बताता हूं। वो कहते हैं कि एक बार एक व्यापारी ऊंट खरीदने के लिए मेले में जाता है और वहां पर वो ऊंट खरीदता है। जब वो ऊंट खरीद कर घर के ला, घर पर लाता है तो जब वो ऊंट के ऊपर से गद्दी हटाता है ना, तो हीरे की थैली निकलती है। तो वो ऊंट का व्यापारी कहता है अपने नौकर से, अरे यार इसमें तो हीरे की थैली निकली है, तो जरूर उस ऊंट मालिक की होती। लेकिन उस नौकर में नौकर क्या कहता है, अरे नहीं मालिक, अपन ने तो ऊंट खरीदा है, तो ऊंट के साथ साथ में अपन को तो हीरे भी मिल गए हैं, अपन को तो लॉटरी लग गई है। तो ऊंट मालिक कहता है कि नहीं, अपन ने सिर्फ ऊंट के पैसे चुकाए हैं, इन हीरो के पैसे नहीं चुकाए हैं, तो ये हीरे वापस उस वास्तविक मालिक को देने होंगे। जब जिस इंसान ने ऊंट खरीदा था तो वापस वो हीरे की थैली उस ऊंट के मालिक को देने जाता है। तो ऊंट का मालिक कहता है कि मैंने आज दिन तक इतने इस संसार में इतना ईमानदार व्यक्ति नहीं देखा है, आपने हीरो से भरी थैली मुझे वापस लौटा रहे हो।
तो उस हीरे के मालिक बार बार रिक्वेस्ट करता है उस ऊंट खरीदार को कि आप इसमें से दो हीरे रख लो। तो ऊंट जो खरीदता है वो बार बार कहता है कि नहीं, मुझे हीरे नहीं चाहिए, मुझे तो मैंने तो बस सिर्फ ऊंट की कीमत ही अदा की थी। तो वो हीरे का मालिक बार बार उसको प्रेशर करता है। तो वो जो ऊंट खरीदार होता है उसने क्या क्या कहता है कि मैंने दो हीरे पहले ही रख लिए। तब यह बात सुनकर वो हीरे का मालिक भड़क जाता है, अरे यार मैं तो आपको ईमानदार समझ रहा था, मैं तो आपको ऐसा समझ रहा था, आपने दो हीरे पहले ही रख लिए। तब वो ऊँट जो हीरे का मालिक है उस थैली में से हीरे गिनते हैं, हीरे उसमें उसे पता होता है कि पचास हीरे होते हैं, और वो गिनता है तब भी पचास हीरे निकलता है। तो फिर वो ऊँट खरीदार को कहता है कि इसमें तो पचास हीरे ही है और मैंने भी पचास हीरे रखे थे, तो फिर आपने कौन से दो हीरे लिए हैं? तो ऊँट खरीदार क्या कहता है, मैंने आत्मसम्मान और ईमानदारी नामक दो हीरे अपने पास रख लिए। तो यह होते हैं चरित्र से पैसा कमाना, ईमानदारी से पैसा कमाना। आप अगर झूठ, फरेब और लोगों को धोखाधड़ी करके पैसा कमाओगे ना, तो वह पैसा कमाना वास्तविक पैसा कमाना नहीं है। पैसा कमाना इस तरीके से पैसा कमाना कि आत्मसम्मान, ईमानदारी और चरित्र आपके साथ में चले, वही जीवन में सच्चा पैसा कमाना होता है।